Prevention is always better than cure. सावधानी ही बचाव है। इस तरह के कोट्स हम अक्सर देखते हैं, सुनते हैं, सुनकर अनसुने कर देते हैं, देखकर अनदेखे कर देते हैं। लेकिन सफ़ेद दाग के शिकार इंसानों के लिए इस तरह का रवैया काफ़ी घातक साबित हो सकता है, क्योंकि जिन लोगों को सफ़ेद दाग की समस्या है उनके लिए दवा जितनी ज़रूरी है उतनी ही ज़रूरी है कुछ सावधानियां बरतना। कौन सी हैं वो सावधानियां, आज यही जानने की कोशिश करेंगे और इसमें हमारी मदद करेंगी जानी मानी Leucoderma एक्सपर्ट डॉक्टर नितिका कोहली, जो जुड़ी हैं AIMIL health care and research centre से।
AIMIL health care and research centre, जिसने शुरू किया एक रेवोल्यूशन और डीआरडीओ के साइंटिस्ट्स की रिसर्च को आधार बनाकर सफेद दाग मैनेजमेंट के क्षेत्र में जगाई एक नई संभावना। AIMIL health care and research centre का ये प्रयास आज एक महाअभियान बन चुका है। एक्सपर्ट टीम ऑफ डॉक्टर्स के समर्पण और अथक प्रयासों से अब तक सफेद दाग से पीड़ित 20,000 से ज्यादा लोगों की जिंदगी बदल चुकी है। सफेद दाग के खिलाफ इस महाअभियान का नेतृत्व कर रही हैं AIMIL health care and research centre की leading ayurvedic expert doctor Nitika Kohli.
तो चलिए सबसे पहले स्वागत करते हैं हमारी टीम की कैप्टन डॉक्टर नितिका कोहली जी का। डॉक्टर नितिका, बहुत बहुत स्वागत है आपका शो।
शुक्रिया हमजा।
इससे पहले कि हम अपने शो की शुरुआत करें, हम आपसे ये कहना चाहेंगे कि सफ़ेद दाग के इलाज के बारे में, treatment के बारे में अगर कुछ भी आप जानना चाहते हैं, किसी भी तरह का कोई सवाल है, तो आप जानी मानी Leucoderma एक्सपर्ट डॉक्टर नितिका कोहली से इस शो के जरिए डायरेक्टली जुड़ सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं, अपना सवाल पूछ सकते हैं। हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। डॉक्टर नितिका, हम सावधानियों की बात कर रहे हैं, तो वो कौन सी ऐसी सावधानियां हैं, कौन सी ऐसी प्रिकॉशंस हैं, कौन सी ऐसी बातें हैं जिन्हें सफ़ेद दाग के शिकार लोगों को अपने जहन में रखना बहुत लाजमी हो जाता है?
बिल्कुल, बिल्कुल हमज़ा, ये जानना आज बहुत ही ज़रूरी है कि प्रिकॉशंस क्या-क्या हैं। तो बहुत से ऐसे प्रिकॉशंस हैं, बट सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि जो लोग एक्चुअली ये treatment करना चाहते हैं, सबसे ज़्यादा जो उनको सावधानी बरतनी चाहिए वो ये कि अपने आसपास अगर वो ऐसे माहौल में हैं जहाँ उनको एक नेगेटिव फीडबैक मिलता है अपनी बीमारी को लेकर, या उनको ऐसा सुनने में आता है कि ये ठीक नहीं हो सकती है, या उनको डरा दिया जाता है इस हद तक कि वो इलाज के प्रति बिल्कुल अ, मतलब होप गिव अप कर देते हैं। सबसे पहले ऐसे लोगों से तो दूरी मेंटेन करनी चाहिए। मुझे ये लगता है कि बाकी सब चीज़ें तो आई थिंक लोग जब हम उन्हें बोलते हैं सुन लेते हैं, करने के लिए तैयार भी हो जाते हैं, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आप सब कुछ कर रहे हैं जो खाना चाहिए नहीं खाना चाहिए, बट अगर आपका स्टेट ऑफ माइंड पॉजिटिव नहीं है, आप नेगेटिव रहते हैं, आपको समझ नहीं आ रहा है कि ये बीमारी ठीक हो सकती है, तो सच में वो ठीक नहीं हो पाएगी।
एग्जैक्टली, मतलब डाउट कुछ भी नहीं रखना है अपने दिल में और अपनी सोच को जितना हो सके पॉजिटिव रखना है।
जी।
फ़ोन की घंटी बज रही है, कॉलर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं डॉक्टर नितिका जी, हम उनका कॉल ले लेते हैं।
हाँ जी।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आपका नाम जान सकते हैं?
हेलो, मैं नाम तो नहीं बता सकती।
कोई बात नहीं, कहाँ से बोल रही हैं आप?
हाँ, पूना से।
पूना से बोल रही हैं। आपका जो भी सवाल है आप जानी मानी Leucoderma expert doctor Nitika Kohli ji से डायरेक्टली पूछ सकती हैं।
हाँ। जी जी।
नमस्कार।
हाँ, नमस्कार।
हाँ जी, कैसी हैं आप?
हाँ, अच्छी है। मैं नितिन जी, मेरे को सत्रह साल पहले एक मेरे को डॉट्स आया था घुटने पे।
हाँ जी। अच्छा।
वो मतलब डिलीवरी के बाद रहता था, चले जाता था।
अच्छा।
अभी कुछ एक साल पहले आया, लेकिन मैं treatment नहीं की।
जी।
इसलिए नहीं की कि मैं बहुत सारे करी, लेकिन छाले आ रहे थे मेरे।
अच्छा।
तो मैं आपका YouTube पे देखती हूँ, रोज़ देख रही हूँ, तो मैं एकदम चेंज हो गई मेरा दिमाग। मैं इससे थक गई थी, मैं नहीं करना चाह रही थी, अल्लाह जो करा वो करेगा।
हाँ जी। जी।
अभी आपका शो देखने के बाद
आप रोइए मत, आप बताइए।
मैडम
आपने हाँ जी, आपने अपना नाम भी नहीं बताया। मैं समझ सकती हूँ आप बहुत परेशान हैं।
हाँ बोलिए।
हाँ जी, बट आप अपनी परेशानी जब तक शेयर नहीं करेंगी, जैसे अभी आपने बताया कि आपको छाले हो रहे हैं, उस परेशानी का हल मैं बता सकती हूँ।
हाँ बोल।
आपके दिल में कोई बात है, आप शेयर करिए उसको।
हाँ, वही छाले की वजह से मैं treatment बंद कर दी थी।
अच्छा, सिर्फ यही परेशानी थी छालों की वजह से?
जी जी जी।
जी, देखिए ऐसा होता है किसी-किसी पेशेंट की जो skin रहती है वो अ, कई बार बहुत सारे इलाज कराने के बाद वहाँ पर ऐसा होता है कभी भी कुछ भी लगाएँगे, अगर कोई अ, मान लीजिए कोई चोट भी लग गई तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा अ, इरिटेशन या वहाँ पर जलन बहुत जल्दी हो जाती है।
जी।
और ऐसा ही दवा के साथ होता है, जब आप दवा लगाएँगी तो कई बार बहुत जल्दी वहाँ पर रिएक्शन होना शुरू हो जाता है। बट ऐसा नहीं है कि हर पेशेंट को हमारी दवा से छाले होते हैं।
अच्छा।
हमारी जो दवा है उसमें ऐसी भी जड़ी बूटियाँ डाली गई हैं जो कि कुछ लोगों को छाले होने से बचाती भी हैं। बट इसका जो छाले होने की जो परेशानी है उसके लिए और भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आपको पहले हम बताते हैं कि दवा को आपने कैसे इस्तेमाल करना है, आपको आपकी skin देखने के बाद, और अगर उससे भी परेशानी हो रही हो तो लगाने वाली दवा बंद करवा के सिर्फ खाने की दवाओं से आपको इलाज किया जा सकता है आपका।
जी जी जी।
आप करना चाहती हैं, ठीक करना चाहती हैं दागों को?
जी जी जी।
तो बिल्कुल ठीक रह सकता है अगर आप सब कुछ वो करेंगी जो दवाई के साथ आपको बताया जाएगा।
ठीक है मैडम।
और मेरे को बहुत खुशी होगी अगर आपके दाग ठीक हो या ठीक होने भी शुरू हो जाए और आप हमें फ़ोन करें और आप अपना नाम हमें बताएं।
हाँ। जी जी।
दोस्तों, हमारी जो कॉलर थी उन्होंने अपना नाम नहीं बताया, कुछ भी रीज़न रहा होगा, लेकिन सवाल जो था उसका जवाब उन्हें मिल गया। अगर आपको भी सफ़ेद दाग से जुड़ा हुआ कोई सवाल पूछना है डॉक्टर नितिका कोहली जी से, जो जानी मानी Leucoderma एक्सपर्ट हैं, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं।
डॉक्टर नितिका, आपके पीछे एक बहुत ही परिपूर्ण टीम काम करती है, एक एफिशिएंट डॉक्टर्स की टीम है जो आपकी मदद करती है, आपकी सपोर्ट करती हैं, ताकि आपका जो लक्ष्य है वहाँ तक आप आसानी से और जल्द से जल्द पहुँच जाएं कि लोगों में जितना हो सके सफ़ेद दाग को लेकर अवेयरनेस आप बढ़ा सकें। आपकी ही टीम के एक डॉक्टर, डॉक्टर जुनैद से यहाँ पर जुड़ते हैं टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के जरिए।
जी।
नमस्कार डॉक्टर जुनैद, बहुत बहुत स्वागत है आपका AIMIL health care helping in leucoderma यानी सफ़ेद दाग में।
Thank you for having me.
Doctor Junaid, आपसे जानना चाहेंगे कि सफ़ेद दाग के रोगियों के लिए जो डूज एंड डोंट्स होते हैं, जो एक लिस्ट होती है, क्या वो ये समस्या ठीक हो जाने के बाद भी फॉलो करनी होती है उनको, या सिर्फ तब तक जब तक कि वो सफ़ेद दाग ठीक नहीं होते?
देखिए, डूज एंड डोंट्स बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे treatment का। जब हम अपने मरीज़ों को ठीक करना चाहते हैं, ठीक करते हैं और बहुत सारे मरीज़ हमारे ठीक हो गए हैं, तो उसके अंदर medicine का जितना इंपॉर्टेंस है उतना ही इंपॉर्टेंट इम्पोर्टेंस हमारी diet का है, डूज़ का है, डोंट्स का है, क्या हमें खाना है, क्या हमें नहीं खाना है। और अगर उसका फ़ायदा उठाकर हम एक मरीज़ को ठीक कर रहे हैं तो ये समझने की बात है वो कितना इंपॉर्टेंट है। और वो इम्पॉर्टेंट ठीक होने के बाद भी है। एक बार अगर आप ठीक हो गए, पूरी तरीके से आपके सारे निशान चले गए, उसके बाद भी आपको डूज और डोंट्स जो भी खाना है और क्या नहीं खाना है उसका आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगर आप उसका अच्छे से ध्यान रखेंगे तो इट इज़ श्योर कि वो वाइट पैच, वो सफ़ेद दाग फिर वापस नहीं आएगा। लेकिन आपने इसमें फिर लापरवाही शुरू करी, फिर आपने विटामिन सी लेना शुरू किया, फिर आपने जंक फूड खाना शुरू किया, तो कहीं ना कहीं वो फिर डर बनेगा कि वो कहीं रिलैप्स ना कर जाए बीमारी। तो इसलिए आप सभी के लिए हमारी सलाह है कि उस परहेज़ को हमेशा अच्छे से ही फॉलो करें।
बिल्कुल डॉक्टर जुनैद, आप हमारे साथ जुड़े, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपने हमारे साथ शेयर की, हमारे दर्शकों के साथ शेयर की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.
Thank you very much.
Doctor Nitika, जो डूज एंड डोंट्स की, जो प्रिकॉशंस की लिस्ट है, जो एक सफ़ेद दाग के शिकार इंसान को फॉलो करनी होती है, अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनानी होती है, क्या वो सभी प्रिकॉशंस सभी पेशेंट्स को लेनी ज़रूरी होती हैं?
बिल्कुल हमज़ा, मैं अ, जानती हूँ कि इस सवाल का जवाब कुछ पेशेंट्स चाहते होंगे कि ऐसा जवाब ना हो कि हाँ ये सबके लिए ज़रूरी है, बट देखिए अ, ये बहुत अच्छी बात है कि आज अ, जिस बीमारी की हम बात कर रहे हैं उसको एक टाइम पे लाइलाज माना जाता था, या आज भी लोगों के मन में ये एक भ्रम या मैं कहूँगी एक डर है कि ये लाइलाज है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जब हमारे पास इलाज अवेलेबल हो गया है, जब हम कह रहे हैं कि ऐसे रिसर्च में प्रूव किया गया है कि ये दवा काम करती है, बट एक ही शर्त है उसके साथ कि आपको थोड़ा सा डिसिप्लिन रखना है, उसमें थोड़ा सा आपके जो डूज एंड डोंट्स हैं उसको फॉलो करना है। तो मुझे ये लगता है कि ये इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए किसी भी पेशेंट के लिए। उन पेशेंट्स के लिए और भी इम्पॉर्टेंट है जिनके दाग अभी बढ़ रहे हैं या वो कुछ ऐसी दवाएं ले रहे हैं जिसकी वजह से हमें जो करेक्टिव मेजर्स हैं, मान लीजिए लिवर को ही लेकर चलें कि पहले लिवर को ही ठीक करने में कुछ समय निकल जाएगा या फिर उनकी skin की सेंसिटिविटी को ठीक करने में समय निकल जाएगा। उन लोगों के लिए और भी इम्पॉर्टेंट है कि वो प्रिकॉशंस, चाहे मैं कहूँगी अगर हमें अभी सुन ही रहे हैं तो वह तभी से करना शुरू कर दें ताकि जब तक इलाज उन तक पहुँचे कुछ चेंजेस तो आने शुरू हो ही जाएंगे।
बिल्कुल, तो आप कह रही हैं कि इलाज संभव है और इस समस्या को काबू किया जा सकता है अगर आप खुद चाहें तो।
जी। बिल्कुल।
फ़ोन की घंटी बज रही है, कॉलर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, इनका कॉल ले लेते हैं।
जी।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आपका नाम जान सकते हैं?
हाँ, मेरा नाम परवीन यूसुफ है।
परवीन जी, कहाँ से बोल रही हैं आप?
मैं महाराष्ट्र नवी मुंबई से बोल रही हूँ।
नमस्कार परवीन जी।
हाँ जी नमस्कार, कैसी हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं?
जी ठीक हूँ, पर अभी मैं इस बार आप जब मुंबई आई थी तभी मैंने आपके यहाँ से दवाई ली और अभी कुछ दस दिन हुए हैं।
हाँ जी। जी।
मैं वो जब दवाई तो ले रही हूँ बराबर, आपने जिस तरह बताया उस तरह, पर मुझे उससे एसिडिटी और ऐसा लगता है कि वो कहीं खा, वो दवाई लेती हूँ तो खाना भी खाती हूँ तो लगता है कहीं बीच में ही खाना रुका हुआ है, पेट तक नहीं गया और बार बार गले तक आ जाता है, खाना आके जाता है।
हम्म हम्म। अच्छा परवीन जी, एक बात बताएं कि आप जो हमारी दवाएं ले रही हैं वो खाने के बाद लेती हैं या खाने के पहले?
जी बिल्कुल, खाने के बाद लिक्विड skin जो आपने बताया वो खाने के बाद ले रही हूँ। जो डी एस कैप्सूल्स है वो खाने के आधा घंटे पहले लेती हूँ।
जी बिल्कुल सही कर रही हैं। और हमारी दवाएं लेने से पहले आप क्या इलाज करा रही थी?
मैं एलोपैथिक ली, आयुर्वेदिक भी, फिर से एलोपैथिक में थी, फिर जब आपके यहाँ आई तो फिर उसके एक महीने पहले से मैंने किसी कोई भी दवाई नहीं ले रही थी।
जी देखिए, क्या होता है ना कि इतना लंबा इलाज जब किसी किसी पेशेंट का चलता है इस बीमारी के लिए, अक्सर ऐसा देखा जाता है कि उन दवाओं से जो हमारे इंटेस्टाइनल लाइनिंग होती है, जो हमारी आंतों की लाइनिंग होती है, वो डिस्टर्ब हो जाती है।
जी।
और कोई भी दवा अगर ली जाए तो हो सकता है कई बार उसकी जो डोजेज है वो आपको एसिडिटी या आपको ये जो आपको हार्ट burn या जलन की प्रॉब्लम हो रही है, ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, ऐसा हो जाता है।
अच्छा। जी जी।
तो उसमें क्या ज़रूरत है कि आपको एक तो अपने जो आप खाना खाती हैं पूरे दिन में, एक टाइम पे ज़्यादा खाना ना खाएं। ज़्यादा लंबे लंबे अगर आपके खाने में गैप्स होंगे तो एसिडिटी वैसे ही रहेगी।
अच्छा।
तो ऐसे में अगर अभी फ़िलहाल आपको इतना डिस्कम्फर्ट हो रहा है दवाएं खाने के बाद लेने के भी, तो हम आपकी दवाओं के डोजेज जो है वो थोड़ी कम करेंगे।
हाँ।
आप मुझे अपना प्रिस्क्रिप्शन व्हाट्सएप कर सकती हैं या मेल कर सकती हैं, जिससे मैं आपकी डोजेज जो है थोड़ी कम करूँगी और फिर आप देखिए कि आपको कितना आराम पड़ता है, या थोड़ा सा एसिडिटी के लिए भी कुछ दवाएं जो है वो ऐड कर दी जाएंगी आपकी एग्जिस्टिंग medicine में।
जी।
बट आपको ये समझना ज़रूरी है कि जो आपने पहले इलाज किए हैं उनका कहीं ना कहीं साइड इफ़ेक्ट आ जाता है कि आप जब भी कोई नई दवा या कुछ भी लेंगी तो कई बार वो आपकी जो इंटेस्टाइनल लाइनिंग है उसको इरिटेट कर सकती है।
अच्छा। जी।
बट उसमें घबराने की कोई बात नहीं है, उसके लिए भी सोल्यूशन मौजूद है कि आपकी दवाओं की डोज चेंज करी जाएगी और उसके बाद आप बेटर फील करेंगी।
जी। हम्म। हम्म।
और साथ ही मैं चाहूँगी कि एक एलएफटी भी अपना कराकर, लिवर फंक्शन टेस्ट करा के मुझे एक मेल कर दीजिए।
जी ओके।
अच्छा।
ठीक है, ताकि वो भी देख लेंगे।
अच्छा। Okay, thank you, thank.
डॉक्टर नितिका, वक्त की कमी है, चलते चलते आपसे एक चीज़ पूछना चाहेंगे। एक सवाल मेरे जहन में आया और मेरे ख्याल से काफ़ी सारे ऐसे लोग होंगे जिनको सफ़ेद दाग की समस्या नहीं होगी और वो जानना चाहते होंगे कि क्या हमें भी ये सावधानियां लेनी ज़रूरी हैं कि कहीं फ्यूचर में हमें सफ़ेद दाग ना हो जाए।
देखिए, जिन लोगों को सफ़ेद दाग नहीं है उनको मेजरली दो ही सावधानियां लेनी चाहिए कि दूध के साथ नमक ना लें, विरुद्ध आहार किसी भी तरीके का ना करें, और सिर्फ दूध और नमक ही विरुद्ध आहार नहीं है, विरुद्ध आहार के बहुत सारे टाइप्स हैं, वो नहीं करें। और साथ ही साथ अगर पेट में कीड़ों की जो दवा है छः महीने में ले ली जाए, और जिन लोगों के घर में ही या जेनेटिक हिस्ट्री पॉजिटिव है उनको अपनी diet में खट्टा जो है वो थोड़ा अवॉइड करना चाहिए या बहुत तीखा खाना भी उनको अवॉइड करना चाहिए।
बिल्कुल डॉक्टर नितिका, आप यहाँ पर आई और आपने इतनी सारी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन हमारे और हमारे दर्शकों के साथ शेयर की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much for coming.
Thank you Hamza.
और हम आपसे बस यही कहना चाहेंगे कि अपने हौसले को डगमगाने मत दीजिए, अपनी सोच को पॉजिटिव रखिए और कमाल देखिए। और साथ ही हम आपसे ये भी कहना चाहेंगे कि आज किसी भी वजह से, किसी भी कारण से अगर हम आपका कॉल इस शो में शामिल नहीं कर पाए हैं तो आप हमें इस शो के बाद भी कॉल कर सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं। डॉक्टर नितिका कोहली और उनकी पूरी टीम आपकी मदद के लिए तैयार है। हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स ये रही।
AIMIL health care and research centre, 2699 main Patel road, west Patel Nagar, opposite metro pillar number 208, New Delhi 110008। हमारे फोन नंबर्स हैं zero eight zero one zero one zero three four three four, zero seven eight six one zero zero three four three four. हमारी ईमेल आईडी है cure at aimil health care dot com. हमारी वेबसाइट है W W W dot aimil health care dot com.
आज के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी AIMIL health care helping in leucoderma यानी सफ़ेद दाग के एक नए एपिसोड में, जहां पर सफ़ेद दाग से जुड़े एक नए पहलू के बारे में जानने की कोशिश रहेगी। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।
For more videos, subscribe to our channel Care World.